नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Technical Farmer में। तो किसान भाई जो आज का वीडियो वो है Mahindra Arjun novo 605 Di i, जो कि सत्तावन एच पी ट्रैक्टर पहले आता था ना, सी आर डी आने के पहले वो वाला ट्रैक्टर है। तो इस ट्रैक्टर को चलाते चलाते मुझे लगभग 500 घंटों से ज़्यादा का समय हो चुका है और एक साल से ज़्यादा हो गया है। तो इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ कि भाई 500 घंटे का मेरा सफ़र कैसा रहा ट्रैक्टर के साथ में, कैसा क्या ट्रैक्टर ने मुझे अपना परफॉर्मेंस दिखाया, कौन कौन से इम्प्लीमेंट पे यूज़ किया, कितना डीजल खपत किया, और अब आपको जो नई सी आर डी आई या जो पचास पी मार उसे लेना चाहिए या नहीं। तो पूरा वीडियो देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो किसान भाई सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो इस ट्रैक्टर मैंने खरीदा था नौ लाख तीस हज़ार रुपये में और ये सत्तावन हॉर्स पावर ट्रैक्टर था, नॉन सी आर डी आई, जो कि सी आर डी आई आने के पहले वाला जो मॉडल है ना, जो कि सबसे सक्सेसफुल या फिर सबसे ज़्यादा जो बिका था डी आई आई, वो वाला मॉडल है। उसी के साथ में अगर बात करें तो मैंने इसे जिस मेन इम्प्लीमेंट्स के लिए लिया था वो था रोटावेटर, उसके बाद में प्लो और बाकी दूसरे इम्प्लीमेंट्स जो कि सुपर सीडर वगैरह जो आते हैं ना उनके लिए। तो अभी मैंने इसको रोटावेटर पे यूज़ किया, प्लो पे यूज़ किया, तो उसका कैसा क्या परफॉर्मेंस है मैं आपको बता देता हूँ। मेनली मैंने रोटावेटर पे इसको लगभग 500 घंटे का अगर ट्रैक्टर चला है ना, तो ये मान के चलिए 300 घंटे ये सिर्फ रोटावेटर पर ही चला है। तो 300 घंटे रोटावेटर चलाने के बाद मुझे इसने जो माइलेज एवरेज निकाल के दिया ना रोटावेटर के ऊपर, वो थी बीघे का एक लीटर से डेढ़ लीटर के बीच में। मैं बीघे से एवरेज निकालता हूँ, घंटे की मैं आपको बताता देता हूँ, लगभग लगभग इसने पाँच से छः लीटर, पाँच से छः लीटर के बीच में डीजल खपत की थी। तो आपको सबसे पहले मैं मीटर अगर दिखा दूँ ना, तो 512 घंटे ट्रैक्टर चल चुका है और इसमें ट्रैक्टर की पूरी जानकारी लगभग सभी, अगर 500 घंटे अगर आपने ट्रैक्टर चला दिया ना तो आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। सबसे पहले जो मुझे इसकी पसंदीदा चीज़ लगी वो इसका प्लेटफॉर्म और चलाने का, मतलब जो बैठने की हाइट, चलाने का है ना, वो बहुत ही बढ़िया है ट्रैक्टर का। और उसी के साथ में बात करें तो शुरू में इसमें वाइब्रेशन कम था, लेकिन अभी इस ट्रैक्टर में वाइब्रेशन बढ़ गया है। अब पता नहीं उसका क्या कारण है, थोड़े वो लगता है नट बोल्ट ढीले हो गए ट्रैक्टर के। साइड के फेंडर में वाइब्रेशन बढ़ गया, सामने का बोनेट में वाइब्रेशन बढ़ गया है और उसी के साथ में स्टीयरिंग वगैरह में भी वाइब्रेशन बढ़ गया है। उसी के साथ में बात करें अगर ट्रैक्टर दबता है या नहीं, जिसे बोलते हैं आरपीएम ड्रॉप है, तो ट्रैक्टर आरपीएम ड्रॉप करता है। अगर अपन लोग बात करें ना तो ट्रैक्टर लगभग आरपीएम ड्रॉप करता है, जो कि मुझे लगता है नॉन टर्बो इंजन होने की वजह से वो आरपीएम ड्रॉप करता है। अगर इसमें टर्बो होता ना तो और बढ़िया रहता। तो मैं प्लान कर रहा हूँ इसमें टर्बो लगाने के लिए। अगर आप लोगों ने मतलब बताया बोला ना, अगर कमेंट बॉक्स में अगर आप लोगों ने लिखा कि टर्बो लगवा, तो अपन इसमें टर्बो भी लगवाएंगे, जो कि आफ्टर मार्केट लगेगा पंजाब से। तो अब कोई दिक्कत नहीं, हम लोग को एक साल हो गया है, लगभग एक साल की ट्रैक्टर वारंटी दे इसमें आती है Arjun novo में। अभी तो उन्होंने छः साल की वारंटी कर दी, लेकिन इसमें एक साल या दो साल की वारंटी आती थी। तो अपन इसमें टर्बो इंस्टॉल जरूर करेंगे। उसी के साथ में इसमें अपन बहुत सारी मॉडिफिकेशन भी करने वाले हैं, तो आगे वाले टाइम में वो वाले वीडियोस भी आपके पास आ जाएंगे। अगर अपन लोग बात करें ना तो रोटावेटर पे, तो रोटावेटर में आप इसे भाई लो के वन से तो हाई के फाइव, कोई सा गियर जो पसंद हो उस गियर में चलाओ। गियर में कभी ट्रैक्टर ने बोला कि मैं इस गियर में नहीं चलूँगा, सभी गियर में ट्रैक्टर आसानी से चलता है, कोई प्रॉब्लम नहीं आती।
इंजन भी आप देख सकते हो सामने। एक और जो मुझे इसमें कमी लगी ना वो ये थी, इसका जो एयर क्लीनर है ना वो बहुत ही लो क्वालिटी का है। जो ये अंदर की तरफ आप देख रहे हो ना, मैं आपको थोड़ा सा दिखाता हूँ, अंदर की तरफ इसमें जो नकुचे आते हैं ना प्लास्टिक के, वो टूट जाते हैं। बहुत बार मुझे दिक्कत आई, लगभग दो तीन टूट चुके हैं। एयर क्लीनर बदल लगाने का अगर थोड़ा सा भी अपना अंदर से एयर क्लीनर बाहर निकल गया और अपन ने ज़बरदस्ती की ना तो तोड़ देगा वो। ये था बड़ा सा एयर क्लीनर है आठ इंची का, जो कि कैटेगरी में सबसे बड़ा एयर क्लीनर है, जो कि आपको सभी चीज़ों में कोई भी दिक्कत नहीं देगा, रोटावेटर वगैरह में। अंदर के अगर आप देखोगे ना तो भट्टी इसकी पूरी जल चुकी है, कलर वगैरह, क्योंकि भाई ट्रैक्टर चल चुका है लंबा। और मैंने इसको ज़्यादातर पंद्रह सौ, सोलह सौ, सत्रह सौ आर पी एम के ऊपर ही चलाया, तो इस वजह से पूरा इसका कलर जो है ना अंदर से पूरा फूट चुका है। उसी के साथ में अगर इसकी सेंसिंग की बात करें ना, हाइड्रोलिक सेंसिंग, तो हाइड्रोलिक सेंसिंग भी ट्रैक्टर की बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं आएगी हाइड्रोलिक वगैरह सेंसिंग में। वैसे तो दोनों लीवर भी अगर आप डाउन कर दोगे ना तो ट्रैक्टर कोई स्लिपेज नहीं निकालेगा, ट्रैक्टर तो रुकता ही नहीं भाई। कितना इम्प्लीमेंट डाउन कर दो ट्रैक्टर चलता ही रहेगा। कोई भी इम्प्लीमेंट लगा दो, कितनी गहराई दे दो, ट्रैक्टर में कभी कोई लोड वगैरह या फिर टायर स्लिपेज की समस्या आएगी नहीं। थोड़े आरपीएम आपको तेज चला के देखने पड़ेंगे आपको, लगभग है ना इसमें ये मान के चलिए आपको ना ना करते हुए भी ना आपको इसको पंद्रह सौ आरपीएम के ऊपर ही रखना है, जिससे कि आपको ट्रैक्टर बढ़िया परफॉर्मेंस निकाल के देगा। कम आरपीएम अगर आप चलाओगे तो आपको ना चलाने में मज़ा आएगा ना ट्रैक्टर को चलने में मज़ा आएगा। और इस पर अगर अपन एक और इम्प्लीमेंट चलाने वाले, एक दो दिन में उसका भी वीडियो आ जाएगा, फिट करने वाले अपन इस पर नया वाला, तो उसका भी वीडियो मैं आपको डाल दूंगा। तो अब बात करें अगर नए किसान भाई अगर इसे लेना चाहते हैं, जो कि अभी एक पचास एच पी में कंपनी दे रही है और एक साठ हॉर्स पावर में सी आर डी I दे रही है, तो अगर मेरी माने अगर आपको थोड़ा डर लग रहा है सी आर डी I से, आपको बिल्कुल अपना पुराना वाले यही वाला चाहिए ना, तो आप नॉन सी आर डी I पचास एच पी ले लीजिए, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है। ट्रैक्टर में थोड़ा सा ट्यूनिंग का उन्होंने फ़र्क किया है, थोड़ी सी ट्यूनिंग की वजह से पावर कम कर दी गई है। और जो सी आर डी I है ना उसमें आपको साठ हॉर्स पावर की पावर मिलती है, वो सी आर डी I है तो सेंसर्स वगैरह है, लेकिन उनके कोई इतना ज़्यादा इशू नहीं आ रहा। हमारे यहाँ पर अभी बहुत सारे ट्रैक्टर बिके हैं तो कोई इतना इशू नहीं है उनमें। थोड़ा सा है कि आपको कंपनी पे निर्भर रहना पड़ेगा, और इसमें क्या रहता है आपको कंपनी पे निर्भर नहीं रहना पड़ता, ये बात है। ट्रैक्टर बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं, थोड़े आपको आरपीएम हाई चलाने पड़ेंगे। बाकी सभी इम्प्लीमेंट पर ट्रैक्टर की परफॉर्मेंस बढ़िया। अगर आप सामने वेट लगवा लेना तो भाई इसको कोई टक्कर ही नहीं है, कोई भी ट्रैक्टर इस कैटेगरी में इसका टक्कर दे ही नहीं सकता अगर सामने और वेट आगे लगा ले। अपना अपना अट्ठाईस कुंटल वजन है ट्रैक्टर में खुद का, लेकिन अगर आपने तीन साढ़े तीन कुंटल का वेट फ्रंट में लगा लिया तो भाई तो फिर तो ये भयंकर खतरनाक चीज़ बन जाएगा। तो किसान भाइयों कैसा लगा आपको हमारा आज का वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। हम जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।